chattisgarh के बदलते राजनीतिक समीकरण व आगामी विधानसभा चुनाव के संदर्भ में भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश प्रवक्ता के एस चौहान ने ग्रैंड ACN news से खास चर्चा की। इस दौरान उन्होंने हर सवालों के जवाब बेबाकी से दिए। आइए देखते हैं भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता के एस चौहान से हुई बातचीत के खास अंश। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ग्रैंड एसीएन की खास पेशकश चर्चा राजनीति की में। आ, दर्शकों, आने वाले समय में विधानसभा चुनाव होने को है, ऐसे में गलियारों में और हर जगह पे जो राजनीति की चर्चा है सरेआम है और चर्चाओं के दौर पे जो दिग्गज है उनका भी अपना अपना विचार रखने का भी दौर लगातार जारी है। इसी कड़ी में आज हमारे स्टूडियो में भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता के एस चौहान, समाज सेवी भी हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले हम उनका स्वागत करेंगे। सर, आपका स्वागत है। सर, मैं वैसे तो चुनाव को लेकर के का, काफ़ी सारी चर्चाएं आपसे करना चाहते हैं राजनीति को लेकर, लेकिन एक सबसे बड़ी ये है कि अभी जो बीते दिनों में देखा गया है केंद्रीय मंत्री जिसमें पीएम भी शामिल है, अमित शाह भी शामिल हैं, उनका आने का दौर लगातार देखा जा रहा है। तो क्या जो हमारे जो chattisgarh के भाजपा नेतृत्व करता है उनमें ये एक तरह का वो नहीं है क्या जो सामंजस्य बैठा पाए, उनका आने का दौर लगातार जारी है?
शाहीन जी देखिए, कभी भी जो चुनाव आता है तो आना जाना लगा रहता है, कोई भी किसी भी दल का हो, किसी कोई भी हो, तो आना जाना लगा रहता है, एक्टिविटीज़ बढ़ जाती है। दूसरी बात यह है कि अगर मान लीजिए कि कोई कोच यहाँ पर आता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि खिलाड़ियों का परफॉर्मेंस डल है, तो खिलाड़ी अपना काम कर रहे हैं और कोच एक मार्गदर्शक बन के आता है कि उनको उनका और खेल सुधर सके ताकि हम मैच जीत सकें और अपने देश का नाम रोशन कर सकें, अपने chattisgarh के काम आ सकें। तो ध्येय जो रहता है वो ये रहता है कि एक मॉनिटरिंग, और हमें गर्व है कि अमित शाह जी जैसे और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जैसे जो नेता हैं वो हमारा मार्गदर्शन करते हैं। तो इसमें खिलाड़ी अपना काम कर रहा है और कोच अपना काम कर रहा है, इस वजह से आना जाना लगा रहता है।
नहीं, जैसा कहावत है कि जितने मुंह उतनी बातें, उनके आने के दौर को देखा जा रहा है कि संभाल नहीं पा रही है कि भाजपा के लोग अपने प्रदेश का कमान।
हम्म। मैंने आपको बताया ना कि खिलाड़ी अपना काम करते हैं और कोच अपना काम करते हैं, इस वजह से ये सब चीज़ें होती हैं। और किसी को कुछ भी बोलना है तो वो बात अलग है कि किसी दूसरे दल के भी नेता आते हैं वहाँ से, वो इनका तो पूरा अधिवेशन ही आ जाता है, अधिवेशन आ जाता है, सात सौ, आठ सौ, हज़ार हज़ारों के तादाद पे इनके पदाधिकारी आते हैं, नेता आते हैं, और वो यहाँ का ही पूरा संसाधनों को यूज़ करके जाते हैं और यहाँ के तीन-तीन राज्यसभा सांसद भी दूसरों के बना दिए जाते हैं। तो ये आना जाना लगा रहता है, लेकिन आपका मार्गदर्शक भी कौन है ये भी मायने रखता है। जी।
जब राजनीति पे चर्चा चल रही है तो प्रदेश में काबिज कांग्रेस सरकार पे हम बातचीत करना चाहेंगे। लगातार फेरबदल का दौर देखा जा रहा है, इसको किस नजर से देखते हैं आप?
देखिए, दो चीज़ है इसमें मेन। एक तो ये है कि आपने मान लीजिए कि कोई कंपनी खोली और वहाँ पर विभिन्न विभिन्न लोगों को वहाँ पर आपने मैनेजर बिठा दिए और लोग आ रहे हैं साढ़े चार पौने पाँच साल तक आप लोगों के उसमें धूल झोंकते रहे, जो आपने वादे किए थे वो साढ़े चार पौने पाँच साल तक पूरे नहीं किए। अब आपने मैनेजर्स बदल दिए, मैनेजर्स बदल दिए, एक, एक को दूसरे, दूसरे की कुर्सी में बिठा दिया, दूसरे को तीसरे की कुर्सी में बिठा दिया। अब कोई आएगा तो वो क्या पूछेगा कि वो तो पुराना कोई मैनेजर आप, आपको कोई किया होगा, आपसे वादा किया होगा, लेकिन मैं तो अलग हूँ। अब ये लोग कौन सा मुँह लेके जनता के बीच में जाएँगे? जैसे प्रेम साय सिंह टेकाम बदले गए, वो शिक्षा विभाग में थे, तो शिक्षा विभाग में कोई अनियमित कर्मचारियों को नियमित, नियमित तो किया नहीं गया, लेकिन आपने वादा तो किया था। अब उस, वो क्या मुँह लेके जाएँगे शिक्षा कर्मियों के पास? तो ऐसे करके दूसरे विभागों से भी बदल दिया गया, जिसका कोई उतना ज्यादा औचित्य नहीं था। लेकिन, लेकिन क्या हुआ कि आपको लोगों के, लोगों से फेस करना है, बीच जाना है, तो आप बीच में जाने के लायक नहीं है। इस वजह से ये सब चीजें की गई। और दूसरा कारण एक और कि कहीं ना कहीं भूपेश बघेल जी का कद जो है, जो पहले था, पहले बोलते थे कांग्रेसी कार्यकर्ता कि भूपेश है तो भरोसा है, भूपेश है तो भरोसा है, तो आज उनके शीर्ष नेतृत्व तो नहीं भरोसा उनके प्रति नहीं जता है। कुछ दिन पहले जब डिप्टी सीएम बनाए गए टी एस सिंहदेव जी, तो इसका साफ-साफ ये था कि आ भूपेश के भरोसे हम चुनाव नहीं लड़ सकते हैं, चुनाव जीतना तो बहुत दूर की बात है। इस वजह से उनके शीर्ष नेतृत्वों ने क्या बोला कि हम जो आगामी चुनाव है वो सामूहिक प्रयास से ही लड़ेंगे। तो ये उनका वर्ड है। और कितने भी आप इंटरव्यूज और इनके पदाधिकारियों के जो बड़े पदाधिकारी हैं उनका वक्तव्य सुन लीजिए, इंटरव्यू सुन लीजिए, तो आपको, आप अगर पत्रकार पूछता भी है कि अगला मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, तो ये वो ये नहीं बोलते कि भूपेश बघेल जी होंगे। वो ये साफ साफ ये इन, इन सब चीज़ों से इनकार है। और ये, ये भी जो फेरबदल हुआ है, ये फेरबदल जो हुआ है वो भी ये चीज़ों को दर्शाता है कि कहीं ना कहीं भूपेश बघेल जी पूरा नहीं संभाल पा रहे हैं। इस वजह से सभी को संतुष्ट करने के लिए, सभी चीज़ों को करने के लिए, और दो महीने ढाई महीने के लिए ये सब चीज़ें नहीं दी जाती हैं। अभी तो ऐसा है कि जो मोहन मरकाम जी को जो दिया गया है तो उसमें ये बोल सकते हैं कि ऐसा तब तबेला दिया गया है जिसकी पूरी गायें दूह चुकी हैं, तो ऐसा तबेला दिया गया है, तो वहाँ पर वो जाके करेंगे क्या? जो भी मंत्रियों को वो, वो विभाग दिया जा रहा है तो वहाँ पर जाके करेंगे क्या? साढ़े चार पौने पाँच साल हो गए, दो महीने के बाद आचार संहिता लग जाएगी, उससे फर्क क्या है? तो ये दोनों चीजें कहीं ना कहीं दर्शाती हैं कि आपने जो जनता से धूल झोंकी है, जनता के ऊपर धूल झोंकी है, तो उसका परिणाम है कि आपको ये डैमेज कंट्रोल करना पड़, पड़ रहा है। और भूपेश बघेल जी के नेतृत्व में, सिर्फ भूपेश बघेल के भरोसे में ये चुनाव नहीं लड़ना चाहती है कांग्रेस, इस वजह से ये फेरबदल हो रहा है। और जनता के सामने आप देने, उत्तर देने के लायक भी नहीं बचे, इस वजह से भी फेरबदल किया जा रहा है।
चौहान सर बताएँगे कि आपको लगता है आने वाले नए विधानसभा चुनाव में विधायक जो प्रतिनिधि हैं वो बदलने चाहिए?
देखिए, ये तो जनता ही बोल रही है। छियासठ प्रतिशत अभी सर्वे में हुआ था, छियासठ प्रतिशत वहाँ के विधानसभा में बोला गया है कि हमने कांग्रेस को देख के वोट दिया था, कांग्रेस के घोषणा पत्र को देख के वोट दिया था, लेकिन अब हम छियासठ प्रतिशत विधानसभा के लोग ऐसा बोल रहे हैं कि हम अब चेहरा देख के वोट देंगे कि कौन सा चेहरा है वो भी एक मायने रखेगा। तो ऐसे में आप चेहरा, जो विधायक का जो चेहरा है वो भी मायने रखेगा। पिछली बार क्या हुआ था कि चेहरा कोई मायने नहीं रख रहा था, आपकी जो घोषणा पत्र थी, जो लोक लुभावने जो वादे थे, जिसमें से वादे मुख्य मुख्य बात वादे आपने पूरे किए ही नहीं है। आप शराबबंदी का मामला ले लीजिए, अनियमितीकरण ले लीजिए, आप 1500 पेंशन ले लीजिए, विधवा पेंशन ले लीजिए, आप स्व सहायता समूह का जो लोन माफ़ करना था वो ले लीजिए, आप तिरालीस लाख जो युवा हैं उसमें से सिर्फ एक लाख सोलह हज़ार युवाओं को दो हज़ार पाँच सौ बेरोजगारी भत्ता मिल रहा है। आपने बिजली बिल हाफ करने की बात कही थी, आपने 200 यूनिट पे ला के रो, रोक दिया। आपने जो प्रॉपर्टी टैक्स के में कटौती की बात की थी उसमें यूज़र चार्जेस और बढ़ा दिया। तो ये सब चीज़ें जनता देखती है। आपने किसान किसान से जो वादा किया था उसको पूरा नहीं किया है, आपने और भी दूसरे वादे पूरे नहीं किए, तो ये सब चीज़ें जनता देखती है। तो उसके हिसाब से आप ये बताइए कि चेहरा भी देखा जाएगा कि कौन चेहरा क्या काम कर रहा है। पिछले पांच साल से लोग भुगत रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ उनको वोट देके जो उस लायक नहीं थे उनको वो उस गद्दी में बिठा दिया गया है, उसको टिकट दे दी गई। तो इस वजह से अब लोग चेहरा भी देख के वोट देंगे और इस वजह से जनप्रतिनिधि को अभी जो सर्वे आ रहा है छियासठ प्रतिशत लोग यही बोल रहे हैं कि हम अपना जनप्रतिनिधि बदलना चाहते हैं।
ये विधायक प्रतिनिधि की बात थी। अब टिकट की बात अगर हम करें तो दोनों ही पार्टियों में टिकट को लेकर काफी मारामारी का दौर है, इसके लिए क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, टिकट वितरण जो होता है वो एक बहुत ही लंबी प्रोसेस है, प्रोसेस है। और कोई ऐसा समझे कि हम दो तीन महीने की मेहनत में, दो तीन महीने में अपने आप को हाईलाइट करके, छः महीने में हाईलाइट करके हम टिकट ले आएंगे, तो कोई भी दल जो होता है वो, आ, वो बहुत समझदार होता है। वहाँ के जो लोग जो टिकट वितरण कर रहे हैं वो, वो सब देखते हैं कि कौन किस लायक है, कौन किस काबिल है। और हम क्या होता है शाहीन जी कि हम किसी चीज़ को पाने का प्रयास करते हैं, बल्कि हमें उस चीज़ के लायक बनने का प्रयास करना चाहिए। जैसे आप मर, आ, मतलब कोई भी आदमी मर्सिडीज लेने का प्रयास कर रहा है, लेकिन आप अगर मान लीजिए कि आप उतने पैसे कमा लें, उसके लायक बन जाए कि आप मर्सिडीज कभी भी खरीद सकते हैं, तो वो बनना जरूरी है कि आप उसमें प्रयास करेंगे, तो उसके लायक बनना जरूरी है। तो जनप्रतिनिधि के लायक बनना जरूरी है, टिकट के लायक बनना जरूरी है, ना कि टिकट लेने का प्रयास करना चाहिए। हम उस लायक बने। और इसी वजह से आपने सुना भी होगा कि पार्टी जिसको चाहेगी उसको बनाएगी, तो पार्टी उसी को चाहती है जो उस चीज के लायक रहता है, और तभी पार्टी देती है। बहुत सारे पहलुओं को देख के देती है पार्टी, तब जाके टिकट मिलती है।
टिकट की बात थी, अब जातिगत की बात करेंगे। विधानसभा चुनाव में जातिगत समीकरण किस तरह का बैठेगा, क्या लगता है आपको?
देखिए, जैसे जैसे जनता साक्षर होते जा रही है, सिर्फ साक्षर होते जा रही है। आप खुद बताइए कि मतलब मैं अगर किसी जाति का हूं या आप किसी जाति के हैं, आपका अगर मान लीजिए कि आपका, आपकी जाति का कोई जनप्रतिनिधि आप आ जाता है और उससे ज़्यादा जनप्रतिनिधि दूसरा है और वो बोलता है कि मतलब वो ज़्यादा काबिल है, तो आप चाह के भी अपने जनप्रतिनिधि को नहीं दे सकते। जब आप बोलेंगे कि नहीं, ये हमारे को आगे चल के हमारे शहर को, हमारे समाज को ये ठीक रखने वाला है, तो जातिगत, जातिगत समीकरण वहां पर काम करता है, काम करता है, लेकिन उतना काम नहीं करता है। आप ये नहीं तो बहुजन समाज पार्टी का देख लीजिए, बहुजन समाज पार्टी की आज क्या हालत है। जातिगत समीकरण वहां पर उत्तर प्रदेश में उनका है, लेकिन उसके बावजूद भी इतनी कम सीटें क्यों आती हैं? आज जो, जो ए I D M M के है, जो अन, तो वो, वो उनकी जाति का बहुत ज़्यादा बाहुल्य है, लेकिन उनकी उतनी सीटें नहीं आती हैं।
अन्ना द्रमुक,
तो और ऐसे ही मतलब मुस्लिम समाज की एक पार्टी बनी हुई है जिसमें ओवैसी जी मेन है। तो जो मुस्लिम समाज की जो मुस्लिम जितने वोटर्स हैं उतनी सीटें क्यों नहीं आती हैं? तो जाति ये जब समझ बढ़ जाती है, जब 79 परसेंट हमारे पूरे देश में साक्षर लोग हैं। आज आप कवर्धा को देख लीजिए, कवर्धा में एक जो वहाँ पर साहू बहुमूल्य इलाका है, बाहुल्य इलाका है, लेकिन वहाँ पर एक गैर साहू, एक गैर हिंदू वहाँ पर जीत के आता है। तो ये क्या है? इसका मतलब ये है, और बहुत अच्छे वोटों से जीत के आता है, वो क्या है? तो जाति का असर आता है, लेकिन जाति का असर ही आता है ये मैं ये मैं नहीं बोलूंगा। जाति का भी असर आता है, लेकिन जाति का ही असर नहीं आता है कि आप किसी भी जात वाले को उतार दो और वो जीत जाएगा ना, ये ठीक।
बात करेंगे राहुल गांधी की, वो अपने बड़बोलेपन के कारण कभी भी सुर्खियों में आ जाते हैं। उनके बात करने की शैली को लेकर भी सवालात उठने लगते हैं और इन्हीं को देखते हुए उनकी जो संसदीय सदस्यता है उससे उनको हटाना क्या उचित है, जैसे कि चर्चाओं में है?
चार और केस चल रहे हैं उनके ऊपर। 2014 में उनके ऊपर महाराष्ट्र में चार सौ निन्यानवे और 500 धारा का मानहानि का केस चल रहा है, और 2016 में उनके ऊपर आसाम के ऊपर केस चल रहा है, 2018 में फिर से महाराष्ट्र के ऊपर, 2018 में झारखंड के ऊपर एक और केस चल रहा है। तो चार चार केस तो पहले ही चल रहे हैं। और 102 धारा 102 उसकी धारा 8 और उपधारा 3 के तहत उनके ऊपर ये पाबंदी लगाई गई है, जो जो सजा सुनाई गई है, और ये बताया गया है कि दो, दो साल की, दो साल या दो साल से अधिक जिसकी भी सजा सुनाई जाएगी उसकी सदस्यता स्वयं ही भंग कर दी जाएगी। और इसका मतलब ये नहीं है कि आप चुनाव ना लड़ सके, आप बा, बाद में जब चुनाव आ रहा है तो उसमें लड़िए, क्या दिक्कत है। लेकिन ये और ऐसा भी नहीं है कि इनका सिर्फ अकेले का केस है। इंदिरा गांधी जी के ऊपर सदस्यता भंग कर दी गई, लालू प्रसाद यादव जी की सदस्यता भंग कर दी गई, और भारतीय जनता पार्टी के अभी अभी दो साल पहले जो बीच में दो, दो साल के पहले जो नेता थे विक्रम सिंह सैनी और अशोक चंदेल और अनिल कुमार साहनी, इनकी भी सदस्यता भंग कर दी गई है। तो जो संविधान के हिसाब से होगा उसके हिसाब से ही किया जाएगा। और ये निर्णय किसका है? ये निर्णय भारतीय जनता पार्टी या विधायक विधायक दल का नहीं है, ये विधायिका का नहीं है, ये निर्णय जो है वो कार्यपालिका का भी नहीं है, ये निर्णय है न्यायपालिका का। तो न्यायपालिका जिस हिसाब से, कोर्ट जिस हिसाब से आदेश दे रहा है उस हिसाब से चीजें हो रही हैं। और उसमें लिखा गया है कि आपकी स्वतः ही वो सदस्यता भंग कर दी जाएगी अगर आप इसमें आरोपी पाए जाते हैं तो।
चौहान सर, सवालात तो और भी कई हैं, लेकिन आप हमारे स्टूडियो आते रहेंगे और हमारी राजनीति पे चर्चा चलती रहेगी। अंतिम एक सवाल आपसे करना चाहूँगी, यह हमारे टाउनशिप bhilai से जुड़ा हुआ है। लीज का एक ऐसा मुद्दा है जो अभी काफ़ी सुर्खियों में है। लीज की जो रजिस्ट्री है उसको देकर कांग्रेस एक सौगात दी है लीज धारकों को, ये चल रहा है। वहीं अगला दूसरा मुद्दा या विपक्षी कह रहे हैं कि ये एक चुनावी स्टंट है, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जो रजिस्ट्री का हल्ला किए हैं इन लोग, तो वो रजिस्ट्री तो है ही नहीं, वो रजिस्टर्ड है, वो पंजीकृत नहीं है, वो इंगीकृत है। वो सिर्फ रजिस्टर्ड किया गया है, वो सिर्फ मतलब एक रजिस्टर्ड किया जा रहा है, रजिस्ट्री नहीं की जा रही है उसकी। तो रजिस्ट्री अगर की जाती है तो आपका पास माल, मालिकाना हक होता है कि आप बेच सकते हैं विदाउट एनी कंसेंट। अगर मान लीजिए कि आप आपकी कोई भी प्रॉपर्टी है तो आपको आपको किसी से कंसेंट नहीं करना पड़ रहा, आप लोन नहीं ले सकते हैं उसमें, आप बेच नहीं सकते हैं। तो ये ये रजिस्ट्री में ये सब चीज़ें मालिकाना हक देते हैं, तो ये तो रजिस्टर्ड कर रहे हैं। इसमें जो जो 4500 घर हैं, 4500 परिवार हैं जिनका ये मामला है, तो 4500 परिवार जो है वो तो वो उनके हाथ में जो पहले पावर थे अभी भी उतने ही पावर हैं, उससे कोई पावर में ये कुछ नहीं हुआ है। लेकिन ये हुआ है कि इससे तो बीएसपी का उल्टा फायदा है। बीएसपी का इसलिए फायदा है कि जो जैसे पहले जो पहले घर में रह रहे हैं, हो सकता है कि वो दो साल के बाद छोड़ रहे हों, डेढ़ साल के बाद छोड़ रहे हों, जब उनका कार्यकाल खत्म हो गया हो, तो लेकिन अब उनको तुरंत छोड़ना पड़ेगा क्योंकि ये अब कोर्ट में मतलब रजिस्टर्ड हो रहा है मामला। तो इसमें बीएसपी को पहले फायदा है, लेकिन इसको ऐसे ढंग से दिया दिखाया गया है कि महापौर की देन है तो मुख्यमंत्री की देन है तो विधायक की देन है, तो और विधायक और महापौर तो आंसर देने के लायक ही नहीं है, वो तो मीडिया के सामने आ ही नहीं रहे हैं, वो तो भाग जाते हैं अपने जनप्रतिनिधियों को छोड़ के, तो अपने किसी भी एक इंसान को छोड़ के भाग जाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं, आप आप उत्तर देने के लायक क्यों नहीं है, क्यों नहीं है आप? क्योंकि आपने धूल झोंकी और सीधा सीधा इसका असर आप फायदा उठाना चाहते हैं चुनाव में, जो कि जो जनता है वो बेवकूफ़ नहीं है, वो ये सब जानती है कि हमारे अगर ये ये, ये प्रक्रिया चल रही है तो हमारा हित कहाँ पर है, उनका हित तो हो नहीं रहा है। एक परसेंट भी उनके हित में, उनके जो ओनरशिप में, उनके हक में एक परसेंट भी इजाफा नहीं हुआ है, उल्टा बीएसपी को फायदा हुआ है। तो ये उल्टा दिखाया जा रहा है चुनावी स्टंट बनाया जा रहा है, धूल झोंकी जा रही है, जैसे साढ़े चार साल पौने पाँच साल में जो कांग्रेस जो झोंकती हुई आई है, अभी फिर से धूल झोंकी जा रही है। लेकिन bhilai की जनता जो है बहुत समझदार है, पढ़े लिखे लोग हैं, उनको ये सब मालूम है कि इससे हमारा उतना ज़्यादा लाभ नहीं है। जी।
चौहान सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आए। कई सारी चर्चा राजनीति को लेकर की, लीज पर भी आपने एक अच्छी प्रतिक्रिया दी, लोग भ्रमित थे, इसके लिए आपका बहुत बहुत। तो ये थे के एस चौहान जी हाँ, भाजपा प्रदेश प्रवक्ता, समाज सेवी, राजनीतिक गलियारों से लेकर जितनी भी चुनावी चर्चा थी हमारे से इन्होंने की, बड़ी बेबाकी से सभी सवालों के जवाब हमारे दिए। लगातार हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए चुनावी चर्चा। नमस्कार।